मानिनिय प्रधान मंत्री जी सादर नमशकार, मेरा नाम है आर अक्षरा सिरी, मैं जवाहर नौदे विद्याले रंगारेडी हैदरबाद की नवी कक्षा की छात्रा हूँ, मानियवर मेरा प्रशन है हमें अधित परशाएं सीखने के लिए क्या करना चाहिए, मैं इसमें आपक की मार्गदर्शन चाहती हूँ, धन्यवाज श्रीमान, थांक्यू अक्षरा, ओन्रिवल प्राइम मिनिस्टर सर, इसी से मिलता जुलता प्रश्ट, रितिका गोड के भारत की हृदे नगरी भोपाल से आई है, वे हमारे साथ सबागार में है, रितिका कृप्य अपना शाच की सुभाश उतक्रष्ट मादमिक विद्याले स्कूल फॉर एक्सिलेंस की छात्रा हूँ, सर मेरा कॉशन आपसे यह है, कि हम अधिक से अधिक भाशाएं कैसे सीख सकते हैं और ये क्यूँ जरूरी है, धन्यवाद धन्यवाद रितिका, मानने प्रिधान मंत्री जी, क्रिप्या अक्षरा और रितिका को बहु भाशी कौशल प्राप्त करने के लिए मार्ग दर्शन करें, जो की समय की आवशक्ता है, मानने प्रिधान मंत्री जी बहुत ही अच्छा सवाल पूशा आपने, वैसे मैं शुरू में कह रहा था, कि मा की चीज़े छोड़ करके थोड़ा फोकस होते जाईए, फोकस होते जाईए, लिकिन ये एक ऐसा सवाल है, कि जिसमें मैं कहता हूँ कि आप जड़ा एक्स्ट्रवड होया जाईए, थोड़ भारत विविद्वताओं से भरा हुआ देश है, हम गर्व के साथ कह सकते हैं, कि हमारे स्पास सेक्ड़ों भाषाएं हैं, हजारों बोलियां हैं, ये हमारा रिचनेस हैं, हमारी सम्रिद्धी हैं, हमें अपनी इस सम्रिद्धी पर गर्व होना चाहिए, कभी-कभी आपने देखा होगा, कोई विदेशी वेक्ति हमें मिल जाएं, और उसको पता चलेगा अब इंडिया के हैं, आपने देखा होगा, कि थोड़ा सा भी वो भारत से परिचित होगा, तो आपको नमस्ते करेगा, नमस्ते बोलेगा, पुरनाउंसेशन में थोड़ा इदर उदर हो सकता है, लेकिन बोलेगा, जैसा ही वो बोलेगा, आपके कान सच्चत हो जाते हैं, उसको पहले एक ड्राउंड में अपनापन मैस्सूस होने लगता है, अच्छा, ये विदेशी वेक्ति नमस्ते बोलता है, मतलब की कॉम्यूनिकेशन की कितनी बड़ी ताकत है, इसका ये उदर है, इतने बड़े देश में आप रहते हैं, आपने कभी सोचा है, कि शौक के नाते, जैसे हम कभी सोचते हैं, मैं तबला सिखू, कभी मैं सोचता हूँ, मैं फ्लूट सिखू, मैं सितार सिखू, पियानो सिखू, ऐसा मन में करता है कि नहीं करता है, वो भी एक हमारी अतिरिक विधा डेवलप होती एक नहीं होती है अगर ये होता है तो मन लगा करके अपने अडोस-प्रडोस के राज्य की एकाथ दो भाषा शिखने में कह जाता है कोशिश करनी चाहिए और सिर्भ हम भाषा सिखते हैं मतलब बोल चाल के कुछ वाक्य सिख जाते इसा नहीं है हम वहां के अनुभवों का निचोर जो होता है एक एक भाषा की जब अभिवक्ति होना शुरू होती है तो उसके पीछे हजारों साल की एक अभीरत अखन अभिचल एक धारा होती है अनुभव की धारा होती है उतार चड़ाव की धारा होती है संकटों का सामना करते हुए निकली हुई धारा होती है और तब जह करके एक भाषा अभिवक्ति का रूप लेती है हम एक भाषा को जब जानते हैं तब आपको उस हजारों साल पुरानी दुनिया में प्रवेश करने का दुवार खुल जाता है और इसलिए बिना बोज बनाए हमें भाषा सिख मैं कभी भी हमेसे मुझे दुख होता है बहुत दुख होता है हमारे देश में कहीं पर कोई एक अच्छा स्मारक हो पत्थर का बना हुआ और कोई हमें कहें कि यह दोजार साल पुराना है तो हमें गर्व होता है कि यह होता है इतना बढ़िया चीज़ दोजार साल पहले थी किसी को भी गर्म होगा तिर ये विचार नहीं आता है कि किस कौने में है अरे भई 2000 साल पहले का ये व्यवस्ता है कितना बढ़िया बनाया है हमारे पुरवजों को कितना ज्यान होगा अब मुझे बताईए दुनिया की सबसे पुरातन भाषा दुनिया की सबसे पुरातन सिर्फ हिंदुस्तान की नहीं दुनिया की सबसे पुरातन भाषा जिस देश के पास हो उस देश को गर्म होना चैक नहीं होना चाहिए सीना अपतान करके दुनिया को कहना चैक नहीं कहना चैक विश्वकी सबसे पुरातन भाषा पूरी दुनिया की इतनी बड़ी अमानत इस देश के पास है इतना बड़ा गवरव देश के पास है द्याद है लिए हम सिना तान करके दुनिया में कहते नहीं है पिछली बार जब यूनों में मेरा भाशन ता तो मैंने जान बुझकर कुछ तमिल बाते बताईए क्लिक WA हो कि मैं दुनिया को बताना चाहता था मुझे गर्व है कि तमिल भाषा दुनिया के स्रिष्ट वासा दुनिया के सबसे पुरानी भाषा की मेरे देश की हमें गर्व करना आ चाहिए अब देखें बड़े आराम से उत्तर भरत का व्यक्ति दोसा खाता है कि नहीं खाता है खाता है कि नहीं खाता है संभार भी बड़े मेजे से खाता है कि नहीं खाता है तब तो उसको उत्तर दक्षिन कुछ नजर नहीं आता है दक्षिन में जाई आप तो वहां परोड़ा सब्जी भी मिल जाती है पूरी सब्जी भी मिल जाती है और बड़े चाव से लोग खाते हैं गर्ब करते नहीं करते हैं कोई कोई तनाव नहीं होता है कोई रुकावट नहीं होती है जितनी सहस्ता से बाकी जिंदगी आती है उतनी ही सहस्ता से और मैं तो चाहूंगा हर किसी ने कोशिश करनी चाहिए कि अपनी माप्तुरु भाषा के उपरान भारत की कोईन कोई भाषा उस्तों सेंटेंसिस आने चाहिए आप देखिए कि आपको आनन्द आएगा जब ऐसे व्यक्ति को मिरोगे और दो वाक्य भी अगर आप उसकी भाषा में बोड़ोगे एकदम अपनापन हो जाएगा और इसलिए भाषा को बोज के रुप में नहीं अब मुझे आद हमें जब बहुत साल पहली के बार सामाजी काम में लगा था तो मैंने एक बच्ची को और मैंने देखा है कि बच्चों में भाषा को कैश करने की बड़ी गजब की ताकत होती है अड़प कर देते बहुत तेजी से तो मैं कभी हमारी हाँ केली को मिल के मद्दूर परिवार था एंदाबाद में तो मैं कभी उनके आप भोजिन के लिए जाता था तो वहाँ एक बच्ची थी वो कई भाषाय बोलती थी क्यों क्यों देख तो वो मद्दूरों की कॉलोनी थी तो कॉस्मो कॉलिटी थी उसकी माताजी केरल से थी पिताजी बेंगाल से थे पूरा कॉस्मो कॉलिटी थी बगल में ये परिवार मराठी था और स्कूल जो होती थी वो गुजरादी होती थी कि मैं हरां था वो साटाइट साल की बच्ची है हूा पेंगाली मराठी मलयालम हिंदी इतनी तेज गती से बढ़ियां और गरवियकर पाट लोगं बैटे हैը इससे बात कने सब्सक्राइब अचानly में करें इससे करें तो गुजराती और देस साल की ब коп similar थी यहनु उसकी उसकी प्रतिभाँ खील रही थी और इसलिए मेरा तो आप से आगर रहेगा कि हमें अपना अपनी विरासत पे और मैंने ते इस बारलाल के लिए से भी कहा था पंचे प्राण की बाद अपनी विरासत पे हमने गर्व होना चाहिए और हमें गर्व होना बहुत बहुत धन्यवाद